जय श्री राम साथियों, श्री राम मंदिर बरखेड़ा भेल भोपाल आपका हार्दिक स्वागत करता है, हार्दिक अभिनंदन करता है। आज हम देखेंगे कि जो हम दैनिक श्लोक गाते हैं, बोलते हैं अपनी पूजा में, उसका क्या अर्थ होता है। प्रतिदिन की जाने वाली स्तुति व श्लोकों का अर्थ। श्री हनुमान स्तुति। अतुलित बलधामम हेम शैलाभ देहम दनुजवन कृशानुम ज्ञानी नाम ग्रगण्यम सकल गुण निधानम वानराणाम धीशम रघुपति प्रिय भक्तम वात जातम नमामि। अतुलित बलधानम बलधामम, अतुलित, तुलित का मतलब होता है जिसको तौला जा सकता है, जिसको नापा जा सकता है। अतुलित का मतलब क्या हुआ? जिसको तो, तोला नहीं जा सकता, जिस तुला, तुला मतलब समझते हैं आप, तराजू। तुला का मतलब होता है तराजू, जिससे बांट रखते हैं एक तरफ और दूसरी तरफ सामान रखते हैं और तौल करके फिर उसकी क्वांटिटी, उसकी मास, उसका द्रव्यमान डिसाइड करके फिर दिया जाता है। तुलित, तो जिनको तौला नहीं जा सकता ऐसे अतुलित बल के धाम, धाम मतलब निवास है। इस तरह से मैंने आपको बताया था, कृपा के सागर हैं, है ना, कृपा के सागर हैं तो सागर से तुलना कर दी। धाम है, इस तरह से बोला जाता है। धाम का मतलब होता है भवन, निवास करना, निवास जिसको बोल सकते हैं हम। तो हनुमान जी कैसे हैं? ऐसे बल के धाम हैं जिसको तोला नहीं जा सकता, जिसकी गणना नहीं की जा सकती। हेम शैलाभ देहम, देहम मतलब होता है शरीर, शरीर। हेम का मतलब होता है सुमेरु पर्वत, सुमेरु। शैल मतलब ऐसे पत्थर को बोला जाता है और पत्थरों से बनता है क्या? पर्वत। तो जिनका शरीर भयंकर बहुत बड़ा है, ये देखिए किसके जैसा? सुमेरु पर्वत के जैसा जिनका शरीर है। हेम शैलाभ देहम। दनुज राक्षस, खल का मतलब दुष्ट, रामचरितमानस में कई जगह पर यूज हुआ है खल मतलब दुष्ट। सठ, सठ का मतलब होता है मूर्ख, खल का मतलब होता है दुष्ट, सठ का मतलब होता है मूर्ख, है ना। इस तरह के कुछ वर्ड होते हैं। धनुज मतलब राक्षस, असुर जिनको आप बोल सकते हैं असुर। सुर मतलब देवता, जो देवता नहीं होते वो असुर। वन, वन मतलब वन, जंगल।
कृशानम मतलब जो नष्ट करते हैं, कृश करना, नष्ट करना। तो हनुमान जी महाराज कैसे हैं? हनुमान जी महाराज राक्षसों के वन का नाश करने वाले हैं, नष्ट करने वाले हैं। ये प्रसंग उस समय का है सुंदरकांड में, जब हनुमान जी अशोक वाटिका में गए थे फल खाने के लिए और पेड़ों को उठा उठा के फेंक रहे थे, तो राक्षसों के दल उनसे लड़ने भिड़ने आ गए थे। पहला दल आया था किंकर नाम के राक्षसों का, वो आकर के भिड़ा, उन्होंने सबको मार डाला। तो वहां से आया ये दनुजवन कृशानम। ज्ञानी नाम अग्रगण्यम, अग्रगण्यम। ज्ञानी नाम मतलब जो ज्ञान के अग्रगण्यम है, ज्ञान के स्वरूप हैं, है ना। ज्ञानी नाम अग्रगण्यम, ज्ञान के स्वरूप हैं, उसमें अग्रणी हैं। सकल सारे, सकल मतलब सारे, गुण निधानम, निधान है मतलब सर्वोपरि है, दया निधान है, दया रखने वाले हैं, दया करने वाले हैं। तो निधि से आया निधान, निधि मतलब लक्ष्मी, तो जो सारे गुणों के धारण करने वाले हैं, सारे गुणों के निधान हैं। वानराणाम धीशम, द्वारकाधीशम, जो द्वारका के स्वामी हैं, राजा हैं, राजा जो वानर, वानरों के राजा हैं, वानराणाम धीशम, द्वारकाधीशम, है ना, इस तरह से बोला जाता है, वानरों के राजा हैं। रघुपति प्रिय भक्तम, रघुपति मतलब राम जी के प्रिय, परम प्रिय भक्त हैं, गुड बुक में रहते हैं हमेशा राम जी के, राम जी के प्रिय भक्त हैं। वात, वात मतलब होता है वायु, वात पित्त कफ आयुर्वेद में आते हैं, है ना। गैस बनना वात रोग का निशान होता है, वात रोग की निशानी होती है। वात जातम, आत्मज मतलब पुत्र, तो इसका मतलब क्या हुआ? वात जातम का मतलब हुआ वायु पुत्र। नमामि, मैं उनको नमस्कार करता हूं, उनको प्रणाम करता हूं, उनकी स्तुति करता हूं। पूरे श्लोक का मतलब क्या निकला? हनुमान जी की आराधना की जा रही है, हनुमान जी की स्तुति की जा रही है। हनुमान जी कैसे हैं? अतुलित बल के धाम हैं, ऐसा बल जिसकी गणना नहीं की जा सकती, जो सुमेरु पर्वत के समान जिनकी देह विशाल है, शरीर विशाल है, जो राक्षसों के वन को, राक्षसों के कुल को, राक्षसों के समूह को नाश करने वाले हैं, जो ज्ञानों, ज्ञानियों में अग्रणी हैं, जो सारे गुणों के निधान हैं, समस्त गुणों के निधान हैं, जो वानरों के राजा हैं, जो रघुपति के, राम जी के परम प्रिय भक्त हैं, जो वायुपुत्र हैं, उनको मैं नमस्कार करता हूँ।